मुझे देखते ही आपके मन में पहला सवाल आया होगा कि मुझे के फूल किसने पहनाया मामी ने बच्पन से पहनाती है और मैं पोनी को यूही बच्पन में भईया दीदी हम सब पूरा दिन खेलते और मैं रेटरी बन जाती हम अपने आपको कंफटेबल बनाने के लिए अलग-अलग टेक्निक्स यूज करते है मुझे भी करनी पढ़ती है बस भाईया दीदी से थोड़ी अलग कहानियों से पता चलता है कि लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स तो सब को होती है बस मेरे प्रॉब्लम्स अब को नजार आते है लेकिन किसी की बदे पाती हो तो मैं नजार ही नहीं आती मेरी स्किन किंडिशन का नाम एक्थियोसिस है ये इंफेक्शिस नहीं पिदाईशी है इसका कोई इलाज नहीं कुछ लोगों के नजर ये की तरह ये दस लाग लोगों में एक को होता है पर लागों में एक तो मेरी मॉमी है मेरी बीमारी मेरी सिंदगी का एक हिस्सा है मेरी पहचान नहीं क्योंकि मेरी कहानी में वो सब कुछ है जो बाकी कहानियों में होता है कुछ होप्स कुछ ट्रीम्स कुछ कोशिश है पर ये कहानी शुरू ही नहीं होते अगर 17 साल पहले दो लोगों ने मिलकर एक फैसला नहीं लिया होता मुझे अडॉप्ट करने का फैसला और ये फैसला उन्होंने कोई चारिटी करने के लिए नहीं लिया था लिया था तो बस खुशी के लिए प्यार के लिए आज आप वही फैसला लेने वाले हैं जो उन्होंने 17 साल पहले लिया था इसी ओफेनेज में पता है आप यहाँ अपने बच्ची को कैसे पहचान पाओगे अगर उसे देखते ही आपके मन में वही सवाल आता है जब मुझे देखते ही ममी और पापा के मन में आया था क्या ये हमारी नहीं बन सकती क्या ये हमारी आता है